गुर्मानिंग दोस्तों तो आज का ये सुन्दर सा मिल्दार तो आप देखी सकते हो बाह का आस्मान कितना क्लियर हो चुका है कल ये सारे बादल पहाड के टॉप से टच होते हुए दिख लेते आपको और आज आप ये देखो बिल्कुल क्लियर है बादल ऊपर उठ चुके ह तो आज हमारे ट्रिप का अगला दिन है और यहां पैकिंग होगेरा हम अल्यडी सारी कर चुके सारे बाइस वगेरा कल रात को जब हम ट्रेक करके वाफस भी गोटे थे तो सुवह आज जल्दी निकल सकी क्योंकि हमें अब जो नेक्ष जगे जाना है माहां हमें दो से तीन आज के रिकवस्ट का आज के रिकवस्ट करें कि वह चाए के सा आलू प्याज वाले पराठे बना दें क्योंकि हमारे जो दो मितर हैं अब थोड़ा सा रोटी आप पराठे खाने में ज्यादा इंट्रेस्ट है और इसी के साथ नाश्ता करके थोड़ा सा अपस अपने राइटिंग येर्स पहनने हैं लगे जो रट्री सेट है तो यहां से अब हम अपने आगी की जर्णी का शुरुबात करेंगे तो इसके ट्यूट आगी की जर्णी देखते रहें और और सुंदर नजारे आपको देखने को मिलने वाले और साथ ही एक बहुत खास बात बताता हूं जो हमने इस टाउन में नोटिस की है इस टाउन में अगर कोई स्टेशनरी शॉप है या कोई डेरी शॉप है अगर उनके आप कोई रखा हुआ है आपको उसके अंदर बियर वोड का जरूर मिल जाएगा means यहां जो ड्रिंक करने वाले उनके लिए तो यह जन्नत है उनको ढूंडना नहीं बढ़ रहा है हमारे जो दो भाई है उन लोग को तो यहां किसी भी दुकान पर जाते है और उन्हें समान मिल जाता है वैज वालों को थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कोई यहां वेजिटेशन थोड़ा सा कम है लिम यह जैसे हमारा होटल वगरा का आप देख सकते हो चाय को यहां चिया बोलते हैं और हमारा खाना वगरा भी काफी सही था पानी वगरा रूम हमें 1200 का पड़ा था साथ में एक्स्ट्रा बैड लिया था वो 200 का और फिर यहां पर हमारा यह था तो टोटल हमारा यहां जो अमा सब्सक्राइटे हुए और आप लोगों के लिए कैमरे में रिकॉर्ड करके हम लोग बढ़ चले हैं अपनी आगे की जरनी पर जो की हमारा एंड पॉइंट था जैसा कि हमने पहले प्लान किया था पहले हम एंड पॉइंट तक जाएंगे रिटर्निंग के टाइम बीच वाल की उल्टा किया कि सबसे पहले हम एंड पॉइंट गए बड़ी माली का जैसा कि हमने दिखाया आपने देखा आपको व्लॉग अच्छे लगे होंगे तो अब हम वापस निकल चुके हैं कोशिश है आज दीपायल के पास खपतर नेशनल पार्क है जिसको यहां के लोग हैव उसकी ब्यूटी को डिसक्राइब करना बहुत इजी नहीं है और वहाँ पर बर्फ भी पड़ती है तो अभी तो पता नहीं शायद वहां बर्फ होगी या नहीं होगी पर यह जो रास्ते हैं इन रास्तों के बारे में इतना तो आपको शायद समझ आ गया हो कि इन रास्तों के बारे में कोई प्रॉपर व्लाग्स एवेलेबल नहीं थे तो मेरे चैनल पर रापको यह सबसे पहले देखने को मिलने वाला है प्रापर रूट व्लॉगिंगुग कट गारे जो बडमालि का सोत्ता की रूट बजट में आप यहां आ सकते हैं और सबसेट सी चीज जैसा कि मैंने आज बताया आज का जो हमारा यहां का जो होटल का इस्टे था वो इंडियन करंसी में हुआ नियरली 2400 रुपरे आप्रॉकस आप मान सकते हैं 2200 रुपरे पारड़े का हमारा चार लोगों का और 22チャンネル का तब रहें का बरेक्षेट मैं यह सब द्नew था सकते हैं कितना अच्छा और सस्ता है ये जगह हमने ट्रैकिंग भी करके आए ट्रैकिंग वाली जगह वो अलगी मज़ा था और अब ये ऑफ रोडिंग का मज़ा भी है तो चलते हैं आगे बढ़ते चलते हैं और आगे की खूबसूरती भी आपको जरूर दिखाएंगे और व अब ये नेपाल में आने वाली पहली CB200X बन गई है ऑफिशल लॉंच से पहले तो ये आ गई है वाटर क्रॉसिंग और ये अभी तक की हमारी सबसे बड़ी वाटर क्रॉसिंग है आने के टाइम पर आपने इसका थ्रिस्ट्री व्यू तो देखा होगा जाने के टाइम मैं अच्छे से व्यू दिखा देता हूं और आज क्या होता है ना पहाड़ो में पानी सुबह थोड़ा ज़्यादा आता है तो अभी आप देखिए पानी भी हैं ज्यादा है कि मैं देख रहा हूं क्या हो गया तो दोस्तों अभी आपने बहतरीन शौट तो देखा होगा अब उसके बाद बात आती है हम क्यों ट्रिपर रॉल एंफिल्ड क्यों लाए थे बिकास्ट वी दोंट वांट पीस इतने अच्छी ट्रिप्पर कि हम सुबै से चलते हुए हमें हो चुके हैं हम आल्मोस्ट पोने नौ बजे चले थे तो हमें अभी करीब करीब दो घंटे हो चुके हैं और हमने जो डिस्टेंस कवर किया है वो 44 किलो मीटर हो चुका है और शिट तो अभी आप यहां देख सकते हो यहां जब हम कल भी गए थे तो यहां रोड का काम चल रहा था और इन्होंने रोड बनाई है तो उसके उपर इन्होंने यह डाला हुआ ह जो डश्ट होता है बालू बोलते हैं हम लोग ताकि टायर ना चपके यह नया नया रोड भी तैयार हुआ है अब इसमें सिर्फ हमें इंजिन ब्रेकिंग यूज करने होते हैं जैसे हम क्लच यूज नहीं करेंगे गियर के साथ मैं और गाड़ी को छोड़ देंगे तो आते हुए सांफे बगर ओर एर्पोर्ट जो था उसे पार करकर आ चुके हैं और एक प्डेट बताना चाहूंगा मैं पैट्रोल पंप को लेकर की हमें एं रास्ते में अधिपायल के पास पास पीट्रोल मिलाता और यहां सिल गड़ी के पास पीट्रोल पंप आपको मिल जा तो अगर आप यहां आते हैं हमने सुभह दो दो लीटर पेट्रोल सारी गाडियों में डल वा लिया है जिससे की करीब 60-70 या 80 km की एवरेज सबकी बढ़ जाएगी और हमारे पास एक लॉंग डिस्टेंस का इसकोप रहेगा कि हम आरम से जा सकते हैं हमारी तंकिया हमारी जो फ्यूल टैंक थे वह हाफ थे और दो लीटर एड करने से हमारे पास और इस पेस बच गया सो देट हमें कहीं पर अगर एक्स्ट्रा कुछ चलाना पड़े तो हमारे पास एक बैक अच्छा गासा बैक अप रहेगा 50-60 km का कर खास दो दो कर दो कर दो झाल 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 साफे बगर को पार करने के बाद वहाँ एरपोर्ट बगरा से निकलने के बाद हम ये जो दुबारा माउंटेन है इस पर चर्ड चुके हैं जहां पर हमने जाने से पहले भी रुक कर फोटोग्राफी गीती काफी ही अच्छी पिक्चर्स आई थी और आज क्योंकि धूप है तो यहां आस्मान जो है ना बहुत ही क्लीन दिख रहा है ये आप देख सकते हो आस्मान कितना क्लीन दिख रहा है और हम लोग रुके हैं यहां पर यह देखो थोड़ा सा फील के लिए रिलाक्स करने के लिए सुबैसे हम तीन घंटे से राइड कर रहे है नियरली 67-68 क्लूमिटर ट्रैवल कर चुके है अल्मूस्ट आज का हाफ डिस्टेंस हम कर चुके है जो आज हमने एम रखा है अपना उससे हाफ से तो जादे ही कर चुके है और अब थोड़ दे रहे हैं इंजॉय करके उसके बाद आगे आज फिर चलते हैं